आज की जो वीडियो है ना वो मेरे जैसे जो थोड़े से आलसी लोग हैं ना उनके लिए है, जो Whipped Cream घंटों फेंटना नहीं चाहते हैं, जो लिक्विड वाली Whipped Cream है या फिर उनको मिलती नहीं है और उनके आसपास उनको मिल जाती है ये पाउडर वाली Whipped Cream, तो आज उनके लिए ये वीडियो है और बहुत ही अच्छी बनती है इसकी। तो ये क्रीम की ना प्लस पॉइंट क्या है और इसकी माइनस पॉइंट क्या है ये भी मैं इस वीडियो में बताऊँगी, क्योंकि ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि इसका प्लस पॉइंट क्या है और ये भी जानना बहुत ज़रूरी है कि इसका माइनस पॉइंट क्या है। तो सब कुछ मैं आपको एकदम डिटेल में बताने वाली हूँ। तो देखिए अभी तो बनने के बाद इसकी शाइन देख सकते हैं कैसी है, एक एक चीज़ कितना मतलब क्लियर आपको दिख रहा है, पर इसका जो माइनस पॉइंट है ना वो आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए हम फटाफट वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो देखिए मैंने ना ये लिया है पाउडर वाली Whipped Cream और ये देखिए ग्रीन सिंबल आप देख रहे हैं ना, प्योर वेज है ये। और इसमें सारे इंस्ट्रक्शन जो है ना बहुत एकदम डिटेल में लिखे हुए हैं कि आपको यूज़ कैसे करना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं है कि यूज़ कैसे करना है। तो अगर आप पढ़ना जानते हैं तो ये पढ़ लीजिए, वैसे मुझे ज़्यादा इंग्लिश आती नहीं है फिर मैं आपको बता देती हूँ। देखिए सिक्सटी रुपीज़ का ये पैकेट है, आपको मिल जाएगा और ये सिक्सटी का ही मिलेगा आप कहीं भी लेंगे तो। और ये नॉर्मली नॉर्मल वाले शॉप में मिल जाता है, जैसे हम किराना स्टोर में भी जाएंगे तो आपको ये वाली Whipped Cream आपको मिल ही जाएगी, क्योंकि इसके लिए ठंडी एसी वेसी ये सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती है, जैसे हम वो लिक्विड वाले के लिए चाहिए होता है कि बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। ये देखिए अस्सी एम एल आपको लेना है ठंडा पानी। तो पानी की जगह मैंने ये बर्फ़ ही लिया हुआ था, इसे मैंने लिक्विड कर लिया है, पानी कर लिया है। उसके बाद मैंने पूरे एक पैकेट पैकेट में पूरा जो एक पैकेट है ना उसको पूरा एक पैकेट में मैंने ये अस्सी एम एल पानी लिया है और इसे पहले अच्छे से मिक्स करना है। डायरेक्ट आपको बीटर यूज़ नहीं करना है, मिक्सर यूज़ नहीं करना है, पहले इसको अच्छे से यूज़, लेकिन उसमें ना पानी की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा लिखी हुई है, वन ट्वेंटी एम एल लिखा हुआ है, पर मैंने इसे दो तीन बार यूज़ किया हुआ है और मुझे पता है कि इतना पानी बहुत ज़्यादा लिक्विड ही हो जाता है और आपका क्रीम बिल्कुल नहीं बनेगा परफेक्ट। तो इसलिए आप अस्सी एम एल पानी का यूज़ कर सकते हैं एक पैकेट में और इसे आपको दो तीन मिनट अच्छे से एकदम फेंटना है। मीन्स अगर आप विस्कर से करेंगे ना तो बहुत मुश्किल होगा, शायद बने भी ना। मैंने उसे ट्राई नहीं किया है, मैंने डायरेक्ट बीटर से ही ट्राई किया है। तो देख सकते हैं अभी भी थोड़ा सा लिक्विड ही है, थिक है। और मैंने इसे वीडियो को कट बिल्कुल भी नहीं किया, सिर्फ फास्ट किया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा देर दो तीन मिनट लगातार कोई देखेगा नहीं, इसलिए मैंने फास्ट कर दिया है। तो देखिए अच्छे से ही ना ये थोड़ी सी अभी थिक हो गई है, पर इसे हमें अभी और फेंटना है। पर फेंटने से पहले हम थोड़ी देर इसे रखेंगे फ्रिज में। तो इससे पहले मैं एक जगह इकट्ठा कर देती हूँ और इसे थोड़ा सा ढक दीजिए, ढक के और आप इसे दो चार मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट आप इसे फ्रिज में रखने, थोड़ा सा ठंडा हो जाने दीजिए। और उसके बाद आपको सिर्फ एक मिनट ही बीट करना है। तो मैंने बाहर निकाल लिया है फ्रिज से और इसे मैं एक मिनट और बीट करूँगी। उसके बाद आपको बीट नहीं करना है, ओवर बीट हो गई तो फिर आपकी क्रीम बहुत ज़्यादा इतनी मतलब थिक हो जाएगी ना, आप स्प्रेड नहीं कर पाएंगे अपने केक के ऊपर। तो इसका माइनस पॉइंट ये है कि आपको इससे ज़्यादा देर नहीं व्हिप करनी है, तो आपकी ये केक मतलब क्रीम सॉरी क्रीम आपकी हो गई है रेडी और देख सकते हैं बिल्कुल स्टिप बनी है, जैसे हम नॉर्मल वाला Whipped Cream बनाते हैं लिक्विड वाला, कुछ वैसा ही बनकर रेडी होगा ये भी। बट इसका माइनस पॉइंट ये, अभी तो ये प्लस पॉइंट में चल रहा है, हम लोग माइनस पॉइंट अभी बताती हूँ आप लोग को, तो वीडियो को पूरा देख लीजिए सब कुछ जानने के लिए। अब मैं इसकी आइसिंग कैसे करूँगी, क्या प्रॉब्लम हो रही थी, ये सब कुछ मैं आपको बता रही हूँ। सच में नानी याद आ गई थी, पसीने छूट गए थे मेरे। तो पहले आप पहले प्लस पॉइंट वाला ही देख लीजिए, फिर मैं माइनस पॉइंट बताऊँगी। तो ये देखिए मैंने अभी पाइपिंग बैग में फिल कर लिया, इसे नोज़ल ले लिया, आप कोई सा भी नोज़ल ले लीजिए। मैं सिर्फ उसको बना के इसका टेक्सचर आपको दिखाना चाहती हूँ कि अगर आपने तुरंत फ्रेश बनाई और तुरंत फ्रेश अपने केक के ऊपर अप्लाई की तो माइंड ब्लोइंग केक बनने वाला है। मीन सेम अगर आप मीठा डाल ज़्यादा पसंद करते हैं तो इसमें थोड़ा सा पाउडर शुगर ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि ये ज़्यादा मीठा नहीं होता है, एकदम लाइट, मतलब एकदम ही लाइट होता है इसका मीठापन जो है। तो देखिए अभी कितनी अच्छी बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर दिख रहा है और मतलब दिल खुश करने वाला ये लग रहा है आपको, है ना। लेकिन अगर आपने इसे थोड़ी देर कर दी, दो चार घंटे फ्रिज में रख दिए, फिर से आप बनाने गए तो सच में पसीने छूट जाएंगे आपकी और आप परेशान हो जाएंगे। ये मतलब मैं ये अनुभव किया हूँ, मैंने दो तीन बार ये ट्राई कर लिया है। क्या होता है ना, अभी Whipped Cream बनाए, कभी बच्चे परेशान कर रहे हैं तो थोड़ी देर बात कर लेंगे, फ्रिज में रख देंगे, ऐसा सोच के रख दिया और वापस जब बनाया तो ओहो ओ माय गॉड, ऐसा हो जाता है। तो ये देखिए ये मैंने केक बनाकर रेडी किया है। तो अगर आपको ये वाली देखनी है ना तो आपको वीडियो को पूरा देखना होगा। वैसे केक देखने में बहुत सुंदर लग रहा था, लास्ट में मैंने थोड़ा बहुत ये अपनी लिक्विड वाली जो Whipped Cream आती है ना वो भी यूज़ किया था, क्योंकि इतनी बड़ी केक एक पैकेट में रेडी नहीं हो सकती है। कम से कम आपको तीन पैकेट लग जाएंगे ऐसी हाफ़ के जी का केक रेडी करने के लिए। वो ना इतना कम क्वांटिटी में बनता है, मुश्किल से वन मतलब एक पाव का भी केक रेडी शायद ही, अगर अच्छे से आइसिंग करेंगे ना, मीन्स फुल क्रीम जैसे लगा के अच्छे से बीच में, फिर आपने डिज़ाइन बना ली, ऐसे करेंगे तो शायद ही एक पाव का रेडी होगा वो। तो देखिए मैंने एक कप लिया है प्रीमिक्स, मैं स्पॉन्ज भी बता देती हूँ। एक कप प्रीमिक्स लिया है, आधा कप लिया है पानी। इसे अच्छे से हमें करना है मिक्स। नॉर्मल ये मेरा मार्केट वाला प्रीमिक्स है, ये मैंने होममेड नहीं लिया है, अभी मार्केट वाले प्रीमिक्स से बता रही हूँ। पर सेम ऐसा ही अगर आप घर पे प्रीमिक्स बनाना चाहते हैं ना तो मेरी चैनल पर वीडियो अपलोड है, आप देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। माइंड ब्लोइंग बनता है, बिल्कुल मार्केट वाले प्रीमिक्स को टक्कर देता है गाइस, तो आप ये ज़रूर ट्राई करिएगा। फिर देखिए अब मैंने इसमें पाइनएप्पल इमल्सन डाला है और इसमें डाल दिया है मैंने बटर। ये बटर लिया है मैंने, थोड़ा सा मेल्ट कर दिया। आप इसकी जगह ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, वैसे ऑयल ही बेस्ट होता है। उस टाइम मेरे पास था नहीं जो मुझे मैं जो मैं ऑयल यूज़ करती हूँ वो, इसलिए मैंने बटर डाल दिया मेल्ट करके। फिर अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर डाल दीजिए केक टिन में। तो केक टिन में मैंने सिर्फ ऑयल से डस्टिंग की, मतलब ग्रीसिंग की है, सॉरी डस्टिंग नहीं, ऑयल से तो मतलब ग्रीस ही कर सकते हैं ना, तो ग्रीस किया और फिर मैंने डायरेक्ट डाल दिया इसमें। और इसे हम डाल देंगे तवे पर। आप कढ़ाई में, कुकर में, जिसमें बर्तन में आपका फिट बैठ जाए, भगोने में, उसमें बना लीजिए। तो मैंने तवे को प्री हीट किया है दो मिनट मीडियम फ्लेम पे, फिर लो कर दिया है, फिर स्टैंड रख दिया, फिर केक रख दिया, फिर ढक दिया। फिर तीस से पैंतीस मिनट लग जाएंगे आपको ये बेक होने के लिए। और फिर एक बार टूथपिक से चेक कर लीजिए, क्लीन निकलता है तो आपका केक रेडी है। तो ये देखिए अच्छे से क्लीन हो गई, इसे अभी हटा लेंगे फटाफट से, ठंडा कर लेंगे। ठंडी भी हो गई, अब मैं इसे निकाल देती हूँ बाहर। ये देखिए और बहुत ईज़िली निकलता है यार, आपको मतलब ये बटर पेपर ये वो ताम झाम करने की तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, तो आप ऐसे ही करिए। ऊपर की हल्की सी एक पतली सी लेयर मैंने निकाल दी है क्योंकि ऑलरेडी ये मैंने बड़े वाले केक टिन में बनाया है। वैसे केक के हाफ़ के जी का ही है, बैटर मैंने हाफ़ के जी वाला ही लिया है, बट ये केक टिन मैंने थोड़ा सा बड़ा यूज़ किया, आठ इंच आठ इंच वाला ही केक टिन यूज़ किया है। फिर उसके बाद हम लाते हैं अपना Whipped Cream, जिसे मैंने फ्रिज में रख दिया था, वो अभी लेकर आई हूँ मैं। इसमें डाल दिया मैंने पाइनएप्पल इमल्शन, क्योंकि pineapple cake बना रहे हैं। और देखिए इतनी सी ही क्रीम है, अब इतनी सी क्रीम में आप हाफ़ के जी का केक कैसे रेडी कर सकते हैं। ये दो बार अंदर फिल किया ना तो क्रीम ख़त्म हो जाएगी आपकी। फिर भी मैं ट्राई कर रही हूँ। तो मैंने कुछ क्रीम अभी तो मैं ये अपना पाउडर वाला ही यूज़ कर रही हूँ। और इसके बाद मैंने रख दिया अपना केक का बेस, फिर शुगर सिरप से सोक कर देंगे, फिर लगा देंगे क्रीम। तो मैंने बीच की फिलिंग के लिए थोड़ी सी क्रीम मैंने जो लिक्विड वाली लगाई है वो लगा रही हूँ। और बाद में मैं इसकी जो फाइनल जो आइसिंग होगी ना वो मैं पाउडर वाले Whipped Cream से ही करने वाली हूँ, क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि पाउडर वाले से करेंगे तो फिनिशिंग कैसी आती है। अगर आपने ज़्यादा देर फ्रिज में रख दिया तो सच में फिनिशिंग नहीं आती है गाइस, मतलब जैसी हमें चाहिए वैसे आएगी, बट जैसी हमें चाहिए वैसे नहीं आती है। तो देखिए मैंने क्रीम लगाने के बाद सेकंड वाली लेयर भी रख दी है, फिर उसे फैला लूँगी वापस क्रीम को, फिर मैं डाल दूँगी क्रश, पाइनएप्पल क्रश या जिस भी फ्लेवर का आप बनाएंगे वो वाला क्रश डाल दीजिए। ऐसे करके स्टेप बाय स्टेप ये तीनों हम लेयर रखने वाले हैं। पर सच में गाइस अगर आपको और भी ऐसी इंटरेस्टिंग जानकारी चाहिए तो आपको मेरे चैनल को करना होगा सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस करना होगा, जो उसके बगल में घंटी का निशान है वो ज़रूर दबाना होगा, तभी मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी और आप सारी वीडियो देख पाएंगे। बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें आपको जानने को देखने को मिलेगी। तो देखिए मैंने अंदर तो फिल कर दिया, अब मैं जो फाइनल आइसिंग कर रही हूँ ना ये इसी Whipped Cream से कर रही हूँ जो हमने अभी बनाकर रेडी किया था। अभी मीन्स मैंने तो ये बनाकर फ्रिज में रख दिया था, फिर केक बेस बनाया, इसमें टाइम लग गया, तो कम से कम एक डेढ़ घंटे बाद मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। और एकदम ना फटी फटी सी दिख रही थी और मतलब क्लीन ही नहीं हो रही थी। मैं हर वो तरीका अपना कर देख ली थी जो मुझे अपनाना चाहिए था जिससे मेरी केक एकदम बिल्कुल परफेक्ट बने। और फिर ऊपर वाली में ना मैं शुगर सिरप से सोक करना भूल गई थी, तो वापस से मैं शुगर सिरप से सोक कर रही हूँ, फिर मैं इसे फैला लेती हूँ ऊपर। तो लेकिन आप अगर बनाएंगे ना तो ये वाला ट्राई ऐसे मत करना प्लीज़। आप, आपको ऐसा करना है ना कि जैसे आपने बनाई, पहले आपने केक बेस वगैरह बना के रख लिया है, ठंडा कर लिया है, फिर जब लास्ट मोमेंट पे जब आपको आइसिंग करनी होगी ना तब भी आप फटाफट से क्रीम बनाइए, फिर तुरंत अप्लाई कर दीजिए। उससे आपकी ना क्रीम बिल्कुल स्मूथ बनेगी और एकदम मतलब जैसा आपको चाहिए वैसी बनेगी। तो जब नहीं हुई उससे क्लीन तो मैंने थोड़ी सी अपनी ये वाली जो नॉर्मल लिक्विड वाली Whipped Cream होती है ना वो अप्लाई किया। अभी देखिए तो मैंने थोड़ी साइड में लगा दी थी ताकि थोड़ी सी फिनिशिंग आ जाए, क्योंकि अगर आप किसी को दे रहे हैं और ऐसे देंगे तो फिर अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए मैंने थोड़ी सी वो क्रीम अप्लाई कर ली। लेकिन आप ऐसे बिल्कुल भी अप्लाई मत करना, आप एकदम मतलब तुरंत बना के तुरंत अप्लाई कीजिए।
तो ये देखिए मैंने अच्छे से कर लिया। अब मैंने ले लिया है ये अपना डीआईवाई जो होममेड जो होता है ना, वो मैंने लिया है केक टूल। तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है, आप देख सकते हैं एक बार में ही एकदम से क्लीन हो जाता है। अगर मैंने ये Whipped Cream नहीं लगाई होती तो एकदम फटी फटी सी ही आपको दिखती। तो ये हो गई साइड में, फिर से मैंने इधर इसे कर दिया है क्लीन, ऊपर से भी क्लीन कर दूँगी। और ऊपर वैसे भी मैं थोड़ा सा कॉम्ब से करने वाली हूँ तो ज़्यादा क्लीन नहीं किया तो भी चलेगा, पर फिनिशिंग नहीं आ रही थी गाइस, मैं एकदम परेशान हो गई थी। तो देखिए मैंने साइड में कॉम्ब से ही क्लीन कर दिया है। और उसके बाद मैं बना लेती हूँ एलिफेंट। तो एलिफेंट बनाने के लिए मैंने एक नाइन बनाया है और आप चाहे तो सिक्स बना लीजिए, नाइन बना लीजिए, दोनों सेम ही है। थोड़ा सा मैंने वो कान का शेप देने के लिए ऐसे बना दिया है और टूथपिक से थोड़ा सा लाइनिंग दे दी है, पर लाइनिंग से वो फिनिशिंग नहीं आ रही थी तो मैंने एक नॉर्मल पत्ता ले लिया है, जो ये फ्लावर के पत्ते नहीं होते हैं वो ले लिया है, उससे अच्छे से मैंने क्लीन कर दिया। बाद में इसमें छोटे छोटे से मैं आँख और नाक भी बना दूँगी। और ये मैंने पेड़ बना दिया है। पेड़ बनाने के लिए मैंने चॉकलेट लिया है, चॉकलेट को मेल्ट करके अच्छे से मैंने लगा दिया है उसके ऊपर। और ये देखिए ये एक हो गई आपकी केक रेडी। और ये जो बीच का जो रिकॉर्ड नहीं हुआ है ना, वो मतलब जो बीच का आप डिज़ाइन देख रहे हैं वो रिकॉर्ड ही नहीं हुआ था। बारिश इतनी हो रही थी, मुझे पता ही नहीं चला कब मैंने वो बना लिया और मोबाइल का कैमरा मेरा ऑन ही नहीं हुआ। बट मैंने इसमें कुछ भी किया नहीं है ख़ास। देख सकते हैं एलिफेंट के लिए इधर वाइट वाला Whipped Cream ही यूज़ किया है। साइड में मैंने लीफ नोजल से लीफ बना लिया है। और जो नीचे बना रही हूँ ना, ये ग्रास नोजल है, तो ग्रास नोजल से साइड में मैंने पूरा ग्रास बनाकर कवर कर लिया। और ये वाले जो ऊपर ब्लू कलर के आप डिज़ाइन देख रहे हैं ना, ये डिज़ाइन मैंने बनाई है फोर्टी सिक्स नंबर नोजल से। ऐसे ही बड़ा बड़ा रैंडमली मैंने बना दिया क्योंकि थीम थोड़ा जंगल का था तो आड़ा टेढ़ा अच्छा लगता है। और ये जिराफ के लिए भी मैंने कुछ नहीं किया, आप देख सकते हैं सीधी एक लाइन ली है और वी बना दिया है और उसके ऊपर मैंने ऑरेंज कलर का थोड़ा सा शर्ट दे दिया है। बस इतना ही किया है और कुछ भी नहीं किया है। और देखिए बहुत ही अच्छा सा ये पूरा जंगल थीम वाला, वैसे मैं अभी और इसे बटरफ्लाई वगैरह भी लगाने वाली हूँ। और ये जो साइड में आप देख रहे हैं ना, ये सिलिकॉन मोल्ड आता है, उसमें मैंने फाउंडेंट से बनाकर कवर किया है, ब्राउन कलर का जो आप देख रहे हैं। और फिर इसमें देखिए मैं इसका फेस बना देती हूँ, जो जिराफ का फेस है वो बना देती हूँ। पर मैं एक अच्छा सा जंगल थीम वाला भी लेकर आऊँगी जो पूरा मैं Whipped Cream से बनाऊँगी और सब कुछ आपको बताऊँगी स्टेप बाय स्टेप। इसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया कि मेरा कैमरा ऑन ही नहीं हुआ और मैं आप लोगों को दिखा नहीं पाई, इसके लिए सॉरी प्लीज़। और ये देखिए हो गया आपका जिराफ भी रेडी। उस पर डॉट्स मैं ऑरेंज कलर की Whipped Cream से ही डाल रही हूँ। तो आपकी ये हो गई केक रेडी, जो Powder Whipped Cream से आप बनाकर रेडी करेंगे। तो क्या क्या इसमें प्रॉब्लम आएगी, कैसे ये बेस्ट रहेगा, ये सब कुछ मैंने आपको इस वीडियो में बना बता दिया है। तो वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा। और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें, तो इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर लीजिए ताकि मेरी वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल होगा तो आप बेझिझक मुझसे वहाँ पर चैट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। मुझे समझ में नहीं आती मैं बटरफ्लाई रखूँ कहाँ, इसलिए मैं इधर उधर लेके उसको घूम रही हूँ। अब मैंने बटरफ्लाई को रख दिया, अब जिधर उड़ना चाहती है बटरफ्लाई उड़ सकती है। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया लेकर आते हैं, कुछ नया सीखते हैं, कुछ नया जानते हैं। So thanks for watching, bye bye, thank you.